तो आप सब कैसे हो? आज क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री का चैप्टर नंबर नाइन, जिसका नाम है बच्चों एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। इसके जितने सारे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन बनेंगे बच्चों, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक बने रहे। पहला जो क्वेश्चन लिया बच्चों, जो विजयनगर जो साम्राज्य है बच्चों, उसका क्या है परिचय के बारे में पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन बच्चों, जब बेसिक आपको क्लियर हो जाएगा तो इस चैप्टर को समझने में किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए पहले पढ़ेंगे बच्चों इस चैप्टर का जो भी इंट्रोडक्शन है, जो भी बेसिक बेसिक जो बातें हैं बच्चों, उस बातें को पहले पढ़ेंगे, उसके बाद क्या पढ़ेंगे, इसका क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे। तो इस इंट्रोडक्शन है, उस इंट्रोडक्शन को क्या करना आपको बारीकी से समझना। इंट्रोडक्शन बताने का मेरा मेन मोटिव है कि बच्चों इस चैप्टर को समझने में आपको किसी भी टॉपिक में दिक्कत नहीं हो, क्योंकि इंट्रोडक्शन किसी भी टॉपिक का बच्चों मेन पार्ट होता है। क्या करना बारीकी से आपको क्या करना है समझना है। इंट्रोडक्शन में पहला पॉइंट जो लिखा बच्चों, प्राचीन काल से ही उत्तर भारत, पहले इंडिया का मैप बना देते बच्चों, कुछ इस प्रकार का इंडिया का जो मैप है, तो यहाँ पे उत्तर भारत में जो फेमस है, प्राचीन काल में उत्तर जो भारत राजनीतिक गतिविधियों के केंद्र रहा है। जो उत्तर भारत है बच्चों, आपको ध्यान रखना, राजनीतिक गतिविधियों का क्या था, केंद्र रहा है। और दक्षिण जो भारत है बच्चों, वहाँ पे क्या है, सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र है। यहाँ पे बच्चों नीचे में क्या है, सबसे जो नीचे है बच्चों, अगर इंडिया का मैप आप देखेंगे तो इधर वाले जो पार्ट है बच्चों, दक्षिण जो भारत है वहाँ किसके लिए जो केंद्र है बच्चों, सांस्कृतिक। यहाँ पे बड़े बड़े मंदिरों का क्या, यहाँ के जो शासक है बड़े बड़े मंदिरों का क्या किए, निर्माण करवाए। तो आपको बस सिंपल सी बात ध्यान रखना बच्चों, जब इंडिया का मैप आप देखेंगे तो दक्षिण भारत में आपको ध्यान रखना बच्चों सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र रहा, क्योंकि यहाँ के जो शासक थे बच्चों बड़े बड़े मंदिरों का क्या किए, डिजाइन और बड़े बड़े मंदिरों का क्या किए, निर्माण कराया। और दूसरा आपको ध्यान रखना बच्चों, उत्तर भारत में जब इंडिया का मैप देखेंगे तो उत्तर में बच्चों आपको क्या ध्यान रखना है कि उत्तर भारत में जो फेमस है राजनीतिक गतिविधियों का क्या रहा, केंद्र रहा। जब भी बच्चों उत्तर भारत में किसी भी प्रकार का राजनीतिक गतिविधि अगर होता है तो सारे भारत को क्या चलाता है, पता चल जाता है। तो दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है। प्राचीन काल में बच्चों, पुराने समय में जो उत्तर भारत है बच्चों, जो इंडिया का जो मैप है, उत्तर भारत में जो राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र रहा उत्तर भारत, और साथ साथ जो दक्षिण भारत है वह किसके लिए गतिविधियों का केंद्र बच्चों, सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र है। तो आपको पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना, प्राचीन काल में मतलब पुराने समय में बच्चों जो उत्तर भारत है तो राजनीतिक गतिविधियों का केंद्र रहा, और दक्षिण भारत किसके लिए बच्चों फेमस था, तो सांस्कृतिक गतिविधियों का क्या रहा, केंद्र रहा। दूसरा बच्चों बेसिक बात है आपको ध्यान रखना, तुंगभद्रा एवं कृष्णा नदियों के बीच का रायचूर दोआब दक्षिण भारत का सबसे ज्यादा उपजाऊ और महत्वपूर्ण क्षेत्र है। इसको समझाते हैं बच्चों इंडिया के मैप से। आप इंडिया का मैच नीचे वाला सिर्फ पोर्शन को आपको देखना है। तो यहाँ पे बच्चों नीचे में क्या बोलेंगे, दक्षिण भारत। तो दक्षिण भारत में यहाँ पे दो नदी का आपको नाम ध्यान रखना बच्चों, एक नदी का नाम है बच्चों कृष्णा नदी, एक नदी का नाम आपको ध्यान रखना कृष्णा नदी, और इसी का बच्चों क्या है, सहायक नदी है जिसका नाम आपको ध्यान रखना बच्चों तुंगभद्रा नदी। इसी का सहायक नदी का नाम आपको ध्यान रखना है तुंगभद्रा नदी।
और इसके बीच का जो क्षेत्र है बच्चों, दो नदियों के बीच को क्षेत्र को क्या बोला जाता है, दोआब बोला जाता है। अगर दोआब का डेफिनेशन आता है कि दोआब होता क्या है, तो दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है बच्चों उसी को बोला जाता है दोआब। तो यहाँ पहला नदी आपको ध्यान रखना बच्चों कृष्णा नदी है, दूसरा जो इसी का सहायक नदी बच्चों क्या है, तुंगभद्रा नदी। तो यही बोलना चाह रहा तुंगभद्रा तथा कृष्णा नदियों के बीच का जो क्षेत्र है बच्चों उसको बोला गया रायचूर दोआब। यहाँ पे जो क्या है बच्चों रायचूर दोआब है। यहाँ पे क्या बच्चों रायचूर दोआब है। दो नदी है, पहला नदी कृष्णा नदी है, दूसरा क्या बच्चों तुंगभद्रा नदी। इसके बीच का जो क्षेत्र है बच्चों उसको बोला गया रायचूर दोआब। क्या बोला गया इसको, रायचूर दोआब। तो वही बात यहाँ पे लिखना चाह रहा, तुंगभद्रा और कृष्णा नदियों के बीच का जो है रायचूर दोआब दक्षिण भारत का है, क्योंकि इंडिया का मैप में बच्चों सबसे नीचे है, इसीलिए यहाँ पे बोला जा रहा है दक्षिण भारत का सबसे ज़्यादा बच्चों उपजाऊ और महत्वपूर्ण क्षेत्र था। तुंगभद्रा बच्चों, तुंगभद्रा क्या है, कृष्णा नदी का सहायक नदी है, और दूसरा क्या है बच्चों कृष्णा नदी। कृष्णा नदी यहाँ पे है दक्षिण भारत में, तुंगभद्रा नदी बच्चों यहाँ पे है। उसके बीच का क्षेत्र को बोला गया रायचूर दोआब। उस समय बच्चों दक्षिण भारत का सबसे ज़्यादा क्या उपजाऊ तथा क्या था महत्वपूर्ण क्षेत्र था। बच्चों बेसिक पॉइंट में हमको ध्यान रखना है इस क्षेत्र पे, इस क्षेत्र का मतलब हुआ बच्चों रायचूर दोआब के बारे में यहाँ बात चल रहा है। इस क्षेत्र पे अधिकार को लेकर राष्ट्रकूट, जैसे कि बच्चों मौर्य साम्राज्य होता है उसी तरीके का क्या है बच्चों एक साम्राज्य का नाम है, उस साम्राज्य का नाम आपको ध्यान रखना राष्ट्रकुल है। क्या बच्चों राष्ट्रकुल हो गया। चालुक्य ये भी एक साम्राज्य है बच्चों, पल्लव भी एक तरह का क्या है साम्राज्य है। चोलों के बीच हमेशा क्या होते रहता था बच्चों, संघर्ष होते रहता था। किसको लेकर बच्चों, रायचूर दोआब, क्योंकि रायचूर जो दोआब था बच्चों यहाँ का जो जमीन था क्या था उपजाऊ था और क्या था सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र था, जिसके कारण से वहाँ के जो राजा थे बच्चों, जो वहाँ के साम्राज्य के बीच इसी क्षेत्र को लेकर क्या होता था, बार बार लड़ाई होता था। तो वही बोलना चाह रहा इस क्षेत्र पे अधिकार को लेकर, मतलब रायचूर दोआब पे अधिकार को लेकर किस किस साम्राज्य के बीच बच्चों संघर्ष चलते रहता था। तो पहला आपको ध्यान रखना राष्ट्रकूट, क्या याद करना बच्चों राष्ट्रकूट। दूसरा आपको ध्यान रखना बच्चों चालुक्य, तीसरा आपको ध्यान रखना बच्चों पल्लव, और चौथा बच्चों चोलों के बीच रायचूर दोआब के लेकर हमेशा क्या होता रहता था बच्चों, संघर्ष होते रहता था। तो इस जो रायचूर दोआब के लेकर बच्चों चार साम्राज्य के बीच, साम्राज्य के बीच हमेशा क्या होता रहता था बच्चों, संघर्ष होते रहता था। पहला आपको साम्राज्य का नाम याद करना है राष्ट्रकूट, दूसरा आपको ध्यान रखना बच्चों चालुक्य, तीसरा आपको ध्यान रखना पल्लव, और चौथा आपको ध्यान रखना चोलों के बीच हमेशा बच्चों रायचूर दोआब को लेकर क्या होते रहता था, संघर्ष होते रहता था। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना बच्चों, मध्यकाल में एक बार फिर से रायचूर दोआब के क्षेत्र को लेकर विजयनगर बच्चों जो इस चैप्टर में पढ़ना है और बहमनी साम्राज्य के बीच क्या हुआ था, संघर्ष हुआ था। इसको मैप के माध्यम से बच्चों बताते हैं। जो इंडिया का जो मैप है बच्चों कुछ इस तरीके का, सिर्फ दक्षिण भारत को दिखा रहा है। तो यहाँ पे बच्चों कृष्णा नदी था, यहाँ पे क्या था कृष्णा नदी, ध्यान से लाइन को समझना बच्चों, बेसिक अगर आप समझ गए तो इस चैप्टर को समझने में आपको किसी भी प्रकार का डाउट नहीं। तो यहाँ पे बच्चों इसका सहायक नदी जिसको बोले थे तुंगभद्रा नदी, क्या बोले थे बच्चों? तुंगभद्रा नदी। और इसके बीच का जो क्षेत्र था वो उसको बोला गया बच्चों रायचूर द्वाब, इसको बोला गया बच्चों रायचूर द्वाब। और इसमें रायचूर द्वाब बच्चों जो मध्य काल में क्या हुआ था, इसी रायचूर द्वाब को लेकर विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के बीच क्या हुआ था, संघर्ष हुआ। यहाँ पे क्या था बच्चों, नीचे में क्या था, नीचे में जो था यहाँ पे दक्षिण भारत में जो साम्राज्य था बच्चों विजयनगर साम्राज्य था। और विजयनगर के जस्ट ऊपर में उत्तर में कौन सा साम्राज्य में बच्चों जो साम्राज्य था उस साम्राज्य का नाम था विजयनगर साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य के जस्ट ऊपर बच्चों उत्तर में जो साम्राज्य था वह बहमनी साम्राज्य था। लेकिन ध्यान रखना बच्चों, विजयनगर जो साम्राज्य था वह हिंदू साम्राज्य था, जबकि जो बहमनी साम्राज्य था बच्चों एक मुस्लिम साम्राज्य था। तो वही बोलना चाह रहा है, मध्यकाल में एक बार फिर से रायचूर द्वाब के क्षेत्र को लेकर विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बीच क्या हुआ था, संघर्ष हुआ था। तो आपको ध्यान रखना विजयनगर साम्राज्य बच्चों दक्षिण भारत में है और विजयनगर के जस्ट उत्तर में जो साम्राज्य है बच्चों बहमनी साम्राज्य है। बहमनी साम्राज्य एक मुस्लिम साम्राज्य है, जबकि विजयनगर साम्राज्य क्या बच्चों हिंदू साम्राज्य है। तो बच्चों रायचूर द्वाब के उत्तर में बहमनी साम्राज्य है। ध्यान रख से समझना बच्चों, अभी जस्ट बताते कि इंडिया का जो मैप है बच्चों उत्तर भारत में यहाँ पे पहला नदी कृष्णा नदी, दूसरा बताए थे बच्चों तुंगभद्रा नदी। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या बताते थे बच्चों, यहाँ पे हम बताए थे आपको रायचूर द्वाब। तो रायचूर द्वाब के उत्तर में कौन सा बच्चों, बहमनी साम्राज्य। उत्तर में कौन सा साम्राज्य है, बहमनी साम्राज्य है। इसके जस्ट नीचे क्या बच्चों, इसके जस्ट नीचे आपको समझना कौन सा साम्राज्य है बच्चों, विजयनगर है। इसके जस्ट नीचे क्या विजयनगर है। तो आपको ध्यान से समझना है कि जो रायचूर द्वाब के उत्तर में बहमनी साम्राज्य है और रायचूर द्वाब के बच्चों दक्षिण में कौन सा साम्राज्य है, विजयनगर साम्राज्य है। विजयनगर साम्राज्य बच्चों एक हिंदू साम्राज्य है, जबकि बहमनी साम्राज्य क्या बच्चों एक मुस्लिम साम्राज्य है। इतने बेसिक बातें क्या करना बच्चों आपको ध्यान से ना है। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, ध्यान से इस लाइन को समझना बच्चों, रायचूर द्वाब के उत्तर में बहमनी साम्राज्य है। यहाँ पे बच्चों रायचूर द्वाब है, रायचूर द्वाब के उत्तर में क्या है, बहमनी साम्राज्य है। और दक्षिण में क्या बच्चों विजयनगर, दक्षिण में बच्चों विजयनगर साम्राज्य जो पनपी, इन संघर्ष के कारण ही रायचूर द्वाब को दक्कन के युद्ध स्थल कहा जाता है। रायचूर द्वाब के उत्तर में बच्चों बहमनी साम्राज्य, यहाँ पे रायचूर द्वाब, रायचूर द्वाब के उत्तर में क्या है, बहमनी साम्राज्य और दक्षिण में क्या बच्चों विजयनगर साम्राज्य है। दक्षिण में क्या बच्चों, यहाँ पे रायचूर द्वाब के दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य है, उत्तर में क्या बच्चों बहमनी साम्राज्य पनपी। इन संघर्ष के कारण ही बच्चों जो रायचूर द्वाब है, तो वही बोला जा रहा है इन संघर्ष के कारण ही जो रायचूर द्वाब को दक्कन का युद्ध स्थल कहा जाता है, क्योंकि बच्चों इस क्षेत्र को लेकर जितने सारे जो शासक थे हमेशा क्या करते थे, संघर्ष चलते रहता था, जिसके कारण से बच्चों जो रायचूर जो द्वाब है वो दक्कन का क्या माना जाता है, युद्ध स्थल कहा गया। ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, एमसीक्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
रायचूर द्वाब के उत्तर में बहमनी साम्राज्य है, दक्षिण में क्या बताया बच्चों, विजयनगर साम्राज्य। इन संघर्ष के कारण ही जो रायचूर जो द्वाब है बच्चों, दक्कन का क्या माना जाता है, युद्ध स्थल माना जाता है, क्योंकि इस क्षेत्र को लेकर जितने सारे जो शासक है बच्चों, वो शासक के बीच क्या होते रहता था, संघर्ष होते रहता था, जिसके कारण से दक्कन का युद्ध स्थल रायचूर द्वाब को कहा जाता है। रायचूर द्वाब को सब कोई बच्चों इसलिए हड़पना चाहते थे क्योंकि जो रायचूर जो द्वाब था दो कारण से। पहला कारण है बच्चों क्योंकि उपजाऊ था और महत्वपूर्ण स्थल था, जिसके कारण से आसपास के जो शासक थे, जो राजा थे, वो रायचूर द्वाब को अपनाना चाहते थे, जिसके कारण से उतने जिस, जिसके कारण से आसपास के जो भी शासक थे बच्चों रायचूर द्वाब को लेकर क्या होते थे, संघर्ष करते रहते थे, जिसके कारण से रायचूर द्वाब को दक्कन का क्या माना गया, युद्ध स्थल कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, विजयनगर साम्राज्य के बारे में बेसिक बातें आपको बताएंगे। विजयनगर साम्राज्य किस तरीके का था, ये भी क्वेश्चन बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब पढ़ेंगे बच्चों विजयनगर साम्राज्य। तो विजयनगर को विजय का भी शहर कहा जाता है। एमसीक्यू के फॉर्म में आएगा बच्चों, विजयनगर का मतलब क्या होता है, तो विजय का शहर कहा जाता है। अगर एमसीक्यू के फॉर्म में आता है कि विजयनगर का मतलब क्या होता है बच्चों, विजयनगर का मतलब होता है विजय का शहर। तो पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना, विजयनगर को विजय का शहर कहा जाता है। आपको ध्यान से समझना बच्चों, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर और बुक्का दोनों भाई ने मिलकर की थी। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों एमसीक्यू के लिए, इस लाइन को क्या करें, इंपॉर्टेंट मार्क करें, इसको क्या करें, अच्छे से याद करें। विजयनगर साम्राज्य का जो स्थापना किया था बच्चों 1336 ईस्वी में हरिहर तथा बुक्का दोनों भाई ने मिलकर क्या किया था बच्चों, विजयनगर साम्राज्य का स्थापना किया था। विजयनगर साम्राज्य क्या था बच्चों, एक हिंदू साम्राज्य था। तो ध्यान से समझना, विजयनगर साम्राज्य का जो स्थापना हुआ था 1336 ईस्वी में हरिहर तथा बुक्का दोनों भाई ने मिलकर किया था। और दूसरा पॉइंट आपको ध्यान से समझना बच्चों, विजयनगर साम्राज्य का था एक हिंदू साम्राज्य था। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान से समझना, यह दक्षिण भारत का एक विशाल तथा विख्यात साम्राज्य था। बोलना चाह रहा दूसरा पॉइंट है बच्चों, विजयनगर जो साम्राज्य था दक्षिण भारत का एक विशाल, विशाल मतलब बहुत दूर तक फैला हुआ था, तथा विख्यात का मतलब बच्चों फेमस था। विख्यात का मतलब क्या था, फेमस था। तो वही बोलना चाह रहा कि विजयनगर जो साम्राज्य है बच्चों दक्षिण भारत का एक विशाल तथा विख्यात, विख्यात का मतलब होता है बच्चों फेमस था। विख्यात का मतलब क्या होता है, फेमस। तो वही बोलना चाह रहा है यह दक्षिण भारत का एक विशाल तथा विख्यात साम्राज्य था। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, यह उत्तर में कृष्णा नदी से लेकर प्रायद्वीप के सुदूर, सुदूर का मतलब बहुत दूर होता है, दक्षिण तक फैला हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, जो विजयनगर जो साम्राज्य था उत्तर में कृष्णा नदी से लेकर प्रायद्वीप के सुदूर दक्षिण तक क्या हुआ था, फैला हुआ था। यहाँ आना चाह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य का जो फैलाव था कितने दूरों तक था, तो यहाँ बोलना चाह रहा उत्तर में बच्चों कृष्णा नदी से लेकर प्रायद्वीप के सुदूर, सुदूर का मतलब होता बहुत दूर, दक्षिण तक क्या हुआ था, फैला हुआ। आपको ध्यान रखना जो विजयनगर साम्राज्य के बारे में, यह साम्राज्य रायचूर द्वाब के दक्षिण भाग में स्थित था। अभी जस्ट बताए थे बच्चों कि जब इंडिया का आप मैप देखेंगे तो यहाँ पे क्या बताए थे बच्चों, कृष्णा नदी, इसके जस्ट बगल में बताए थे तुंगभद्रा नदी, और यहाँ पे बताए थे रायचूर द्वाब। यहाँ पे क्या बताए थे, रायचूर द्वाब। इस रायचूर द्वाब के बच्चों दक्षिण में क्या था, विजयनगर साम्राज्य था। वही बोलना चाह रहा है यह साम्राज्य रायचूर द्वाब के दक्षिण भाग में क्या था, स्थित था। यहाँ पे रायचूर द्वाब के बच्चों दक्षिण भाग में क्या था, विजयनगर साम्राज्य स्थित था। विजयनगर साम्राज्य बच्चों एक हिंदू साम्राज्य था। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, विजयनगर जो साम्राज्य था एक हिंदू साम्राज्य था। वहीं पे बहमनी जो साम्राज्य था बच्चों एक मुस्लिम साम्राज्य था। बहमनी साम्राज्य बच्चों जो रायचूर द्वाब के उत्तर में है, ध्यान रखना रायचूर द्वाब के उत्तर में कौन सा साम्राज्य था बच्चों, बहमनी साम्राज्य। बहमनी साम्राज्य क्या था, एक मुस्लिम साम्राज्य था। जबकि बच्चों रायचूर द्वाब के दक्षिण में क्या था, विजयनगर साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य क्या था बच्चों, एक हिंदू साम्राज्य था। तो इसीलिए यहाँ बोलना चाह रहा विजयनगर साम्राज्य एक हिंदू साम्राज्य था। वहीं पे बच्चों बहमनी साम्राज्य क्या था, मुस्लिम साम्राज्य था। बहमनी साम्राज्य बच्चों रायचूर द्वाब के उत्तर में स्थित था। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान से समझना, विजयनगर पे शासन करने वाले शासक को रायस कहा जाता है। अगर रायस ऑप्शन में नहीं दिया रहेगा बच्चों तो राय भी दिया रह सकता है, क्योंकि एक सबसे बच्चों विजयनगर साम्राज्य के जो सबसे शक्तिशाली अगर शासक पूछेगा तो इनका नाम आपको ध्यान रखना कृष्णदेव राय। सबसे अगर इंपॉर्टेंट शासक का नाम पूछेगा बच्चों, प्रसिद्ध शासक अगर पूछेगा विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रसिद्ध शासक का नाम बताओ तो इनका आंसर हो जाएगा बच्चों कृष्णदेव राय। क्या हो जाएगा, कृष्णदेव राय। तो जितने सारे बच्चों जो शासक है विजयनगर साम्राज्य के, अपने नाम के लास्ट में क्या लगाते थे बच्चों, राय लगाते थे। क्या लगाते थे, राय। तो ध्यान से समझना, विजयनगर पे शासन करने वाले जितने शासक थे उसको क्या, उसको क्या कहा गया बच्चों, रायस कहा गया। अगर रायस ऑप्शन में नहीं दिया रहेगा तो बच्चों राय ऑप्शन में दिया रहेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में बच्चों जो रायस ही लिखा हुआ, तो इसीलिए यहाँ लिखना चाह रहा विजयनगर पे शासन करने वाले शासक को क्या कहा गया बच्चों, रायस। रायस अगर ऑप्शन में नहीं दिया रहेगा बच्चों राय दिया रहेगा। और कृष्णदेव राय बच्चों किस वंश से बिलोंग करते थे, इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुल्लू वंश। किस वंश से, तुल्लू वंश। इसमें चार वंश बच्चों विजयनगर पे चार वंश क्या किए थे, शासक किए थे। तो तीसरे जो वंश थे बच्चों तुल्लू वंश, उसी वंश से क्या करते थे, कृष्णदेव राय बिलोंग करते थे। तो वही बोलना चाह रहा है विजयनगर का जो शासक करने वाले शासक को बच्चों रायस या राय कहा जाता था। अगर रायस ऑप्शन में दिया रहेगा तो राय को टिक करेंगे, या राय ऑप्शन में दिया रहेगा बच्चों राय को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, विजयनगर के सबसे ताकतवर राजा या शासक बोल सकते हैं बच्चों, उनका नाम आपको ध्यान रखना कृष्णदेव राय थे। और कृष्णदेव राय बच्चों किस वंश से थे, तो ध्यान रखना बच्चों तुल्लू वंश से थे। इनके कार्यकाल में विजयनगर साम्राज्य बच्चों बहुत ज़्यादा तरक्की किया था। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, विजयनगर के सबसे ताकतवर, अगर ताकतवर नहीं दिया रहेगा बच्चों तो प्रसिद्ध राजा भी दिया हो सकता है। तो वही बोलना चाह रहा विजयनगर के सबसे ताकतवर या प्रसिद्ध शासक का नाम आपको ध्यान रखना कृष्णदेव राय, जो तुलु वंश से क्या करते थे बच्चों, बिलोंग करते थे। इनके कार्यकाल में विजयनगर साम्राज्य बहुत ज़्यादा क्या किया था बच्चों, तरक्की किया था।
बच्चों हम्पी विजयनगर की राजधानी थी। बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के लिए बच्चों लाइन है, बोलना चाह रहा कि पूछेगा विजयनगर साम्राज्य का राजधानी का नाम क्या बच्चों, तो इसका नाम हो जाएगा हम्पी। तो वही बोलना चाह रहा है विजयनगर साम्राज्य का अगर राजधानी का नाम पूछेगा तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हम्पी। तो बोलना चाह रहा हम्पी जो था बच्चों विजयनगर की क्या थी, राजधानी थी, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे बसी हुई थी। ध्यान से जो था विजयनगर की क्या थी, राजधानी थी, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे थी। अगर एमसीक्यू के फॉर्म में आएगा बच्चों हम्पी जो शहर है, हम्पी शहर किस नदी के पास बसा हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुंगभद्रा नदी। तुंगभद्रा नदी क्या बच्चों, कृष्णा नदी का क्या है, सहायक नदी है। तो वहीं बोलना चाह रहा हम्पी जो था बच्चों विजयनगर की राजधानी है, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे थी, और विजयनगर साम्राज्य भी बच्चों तुंगभद्रा नदी के किनारे था। तो यहाँ से दो तीन एमसीक्यू क्वेश्चन बनेंगे बच्चों, सारे एमसीक्यू को बारी बारी से बताते हैं। पहला एमसीक्यू आ सकता है बच्चों विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों हम्पी थी। अगर पूछेगा हम्पी किस नदी के पास थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुंगभद्रा नदी। और दूसरा एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है विजयनगर साम्राज्य बच्चों किस नदी के पास है, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुंगभद्रा नदी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें लिखा हुआ विजयनगर साम्राज्य पे चार वंशों ने क्या किया था बच्चों, शासन किया था। तो आपको चारों वंश का क्या याद करना बच्चों, डेट याद करना है, और लगातार वंश का भी नाम क्या करना आपको याद रखना है, क्योंकि बच्चों क्वेश्चन में क्या आ सक क्वेश्चन में आ सकता है बच्चों, मैचिंग में आ सकता है। तो पहला वंश जो था बच्चों विजयनगर साम्राज्य का जो वंश का पहला वंश आपको ध्यान रखना संगम वंश। और संगम वंश का बच्चों अगर कार्यकाल पूछेगा तो 1336 से लेकर बच्चों 1485 तक था। और संगम वंश का जो संस्थापक थे बच्चों हरिहर और बुक्का ने किया था। कब किया था, 1336 ईस्वी में। दोनों क्या था बच्चों, भाई था। तो पहला जो विजयनगर पे जो वंश आया था उस वंश का आपको नाम ध्यान रखना बच्चों संगम वंश। और संगम वंश का अगर कार्यकाल पूछेगा तो तेरह सौ छत्तीस से लेकर चौदह सौ पचासी ईस्वी में। और हरिहर तथा बुक्का क्या था बच्चों, संगम वंश के क्या थे संस्थापक, तो जो कि यहाँ पे हम लिख रखे हैं। दूसरा वंश को, दूसरा वंश का नाम ध्यान रखना जो संगम वंश जब खत्म हो गए, संगम वंश खत्म हो जाने के बाद कौन सा वंश आया बच्चों, सालू वंश आया। कौन सा वंश आया, सालू वंश। सालू वंश का बच्चों चौदह सौ पचासी से लेकर पंद्रह सौ पाँच, कभी कभी क्या लिखा रहेगा चौदह सौ पचासी के जगह पे बच्चों चौदह सौ छियासी लिखा रहेगा। तो सालू वंश संगम वंश के बाद कौन सा वंश आया बच्चों, सालू वंश आया। सालू वंश का कार्यकाल ध्यान रखना चौदह सौ पचासी से लेकर पंद्रह सौ पाँच। और इसके जो संस्थापक थे बच्चों सालू वंश के अगर संस्थापक पूछेगा तो इसका आंसर ध्यान से समझना बच्चों सालू नरसिंह थे। इसका नाम ध्यान रखना बच्चों, अगर पूछेगा सालू वंश के जो संस्थापक थे उनका नाम आपको ध्यान रखना सालू नरसिंह, इन्हीं के नाम से बच्चों वंश का नाम रखा गया। तो सालू वंश के अगर संस्थापक पूछेगा तो इसका नाम ध्यान रखना सालू नरसिंह इनका पूरा नाम है। और कार्यकाल बोलेगा बच्चों सालू वंश का तो चौदह सौ पचासी से लेकर आपको पंद्रह सौ पाँच तक याद रखना है। तो पहला वंश संगम वंश, दूसरा बच्चों सालू वंश, तीसरा वंश ध्यान रखना तुल्लू वंश। इसी वंश से बच्चों कृष्णदेव राव क्या करते हैं, बिलोंग करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों।
तो तुलु वंश के पूछेगा कार्यकाल 1505 से लेकर बच्चों 1570 तक। और कृष्णदेव राय बच्चों जो सबसे प्रसिद्ध शासक थे, जो इसी वंश से क्या करते, बिलोंग करते थे। एमसीक्यू के फॉर्म में क्वेश्चन आता बार बार बच्चों कि जो कृष्णदेव जो राय थे वह प्रसिद्ध जो शासक थे, प्रसिद्ध जो राजा थे, वह किस वंश से बिलोंग करते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुलु वंश। और तुलु वंश का अगर शासनकाल बोलेगा तो 1505 से लेकर 1570 तक। अगर तुलु वंश का संस्थापक पूछता तो संस्थापक का नाम आपको ध्यान रखना वीर नरसिंह थे। तुलु वंश का अगर संस्थापक का नाम पूछता बच्चों, यहाँ संस्थापक लिख रहे तो संस्थापक का नाम आपको ध्यान रखना वीर नरसिंह इनका नाम था। और कृष्णदेव राय बच्चों सबसे प्रसिद्ध शासक थे, जिनका वंश पूछता बार बार पेपर में कि कृष्णदेव राय किस वंश से बिलोंग करते थे, इसका आंसर हो जाएगा बच्चों तुलु वंश। तो पहला वंश आपको ध्यान रखना संगम वंश, दूसरा आपको ध्यान रखना बच्चों सालु वंश, तीसरा ध्यान रखना बच्चों तुल्लू वंश। नाम पूछता बच्चों तो चौथा वंश का नाम ध्यान रखना आराविदु वंश। इसका कार्यकाल बोलेगा तो 1570 से लेकर 1650 तक। इसके अगर संस्थापक पूछता है बच्चों तो संस्थापक का नाम है तिरुमाला। अगर पूछता है आराविदु जो है वंश, उस वंश के जो संस्थापक का नाम पूछता है तो संस्थापक का नाम हो जाएगा बच्चों तिरुमाला। चारों वंश को फिर से रिकॉल कर देते बच्चों। पहला वंश जो विजयनगर साम्राज्य का पहला वंश था बच्चों, पहला वंश का नाम आपको ध्यान रखना संगम वंश थे। संगम वंश के बाद बच्चों सालू वंश आया, सालू वंश के बाद बच्चों तुल्लू वंश। तुल्लू वंश का सबसे जो प्रसिद्ध जो शासक थे उनका नाम आपको ध्यान ध्यान रखना बच्चों कृष्णदेव राय। और चौथा वंश आपको ध्यान रखना बच्चों आराविदु वंश थे, जो सबसे क्या थे बच्चों अंतिम वंश थे। उसके बाद आपको ध्यान से बेसिक पॉइंट को ध्यान से समझना बच्चों, आराविदु जो सबसे लास्ट वंश था, आराविदु वंश ने अपनी जो राजधानी कहाँ रखी थी बच्चों, पेनुकोंडा में अपनी राजधानी बनाई थी। अगर एमसीक्यू के फॉर्म में आता बच्चों जो आराविदु वंश जो थे उसका राजधानी कहाँ पे था, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों पेनुकोंडा थी। आराविदु का अंतिम जो राजा था बच्चों उसका नाम आपको ध्यान रखना श्रीरंग तृतीय था। अगर पेपर में क्वेश्चन आता आराविदु जो वंश है बच्चों जो सबसे लास्ट वंश था, उस लास्ट वंश का सबसे अंतिम राजा का नाम अगर पूछता तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों श्रीरंग तृतीय इनका नाम था। तो आराविदु वंश का सबसे लास्ट शासक का नाम पूछता तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों श्रीरंग तृतीय इनका नाम था। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, यहाँ के लोग बहुत खुश थे क्योंकि यहाँ का जो प्रशासन था बहुत ज़्यादा अच्छा था। बोलना चाह रहा बच्चों जो विजयनगर जो साम्राज्य के जो लोग थे बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि यहाँ का प्रशासन का था बहुत ज़्यादा अच्छा था। पेपर में बच्चों क्वेश्चन आता है कि जब दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य था उस समय बच्चों दिल्ली में किस राजा का वंश था, कि कौन सा राजा बच्चों दिल्ली में शासन कर रहा था, तो उसका आंसर हो जाएगा बच्चों मोहम्मद बिन तुगलक था। अगर पेपर में क्वेश्चन आता दक्षिण भारत में जिस समय बच्चों विजयनगर साम्राज्य था उस समय दिल्ली में कौन सा वंश था, तो दिल्ली में जो वंश था उस वंश का नाम आपको ध्यान रखना बच्चों गुलाम वंश था। और राजा का नाम पूछेगा बच्चों तो राजा का नाम आपको ध्यान रखना मोहम्मद बिन तुगलक उस समय का था, दिल्ली का राजा था। वंश पूछेगा तो वंश आपको ध्यान रखना बच्चों गुलाम वंश था। विजयनगर साम्राज्य बच्चों दक्षिण भारत में जिस समय था उस समय दिल्ली का राजा कौन था, तो दिल्ली का उस समय राजा आपको ध्यान रखना मोहम्मद बिन तुगलक और कौन सा वंश से आपको ध्यान रखना बच्चों, गुलाम वंश से था वो। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, विजयनगर के राजा ने भी विशाल किलेबंदी की थी। जहाँ पे बच्चों जो राजा रहते थे वहाँ पे चारों तरफ से क्या रखे थे बच्चों, किलाबंदी। किलाबंदी का मतलब इसलिए रखे थे बच्चों अपने सेफ्टी के लिए। तो वही बोलना चाह रहा विजयनगर के राजा ने क्या किया था बच्चों, विशाल किलेबंदी किया था। उस पॉइंट बच्चों, शहर के अंदर सड़कों बने हुए थे जिसके वजह से शहर से बाहर जाया जाता था। बोलना चाह रहा शहर के अंदर बच्चों सड़कों का निर्माण हुआ था जिसके वजह से शहर से बाहर जाया जाता था। नाम का उत्पत्ति यहाँ के स्थानीय मातृ देवी पंपा देवी के नाम से हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, ये लाइन एमसीक्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोलना चाह रहा है हम्पी नाम का जो उत्पत्ति हुआ था यहाँ के स्थानीय मातृ देवी पंपा देवी के नाम से हुआ था। बोलना चाह रहा हम्पी जो नाम के जो उत्पत्ति हुआ था यहाँ का जो स्थानीय जो मातृ देवी जो पंपा देवी था उन्हीं के नाम से हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान समझना बच्चों, विजयनगर साम्राज्य में अलग अलग भाषाएं बोलने वाले लोग रहते थे। बोलना चाह रहा बच्चों विजयनगर साम्राज्य में अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग यहाँ पे रहा करते थे। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, यहाँ पे सभी धर्म के अनुपालन करने वाले भी लोग रहा करते थे। बोलना चाह रहा विजयनगर साम्राज्य में बच्चों सभी धर्म के लोग यहाँ पे रहा करते थे। ध्यान से इस लाइन को समझना, इस साम्राज्य के कई भागों में पहले से शक्तिशाली राज्य जैसे तमिलनाडु में बच्चों चोलो, कर्नाटक में होयसोलो के राज्य का विकास विजयनगर साम्राज्य ने देखी थी। इस लाइन को ध्यान से समझना, इस साम्राज्य के कई भागों ने पहले से शक्तिशाली राज्य जैसे तमिलनाडु में बच्चों चोलो, कर्नाटक में होयसालों के राज्य का विकास विजयनगर ने देखा था। विजयनगर सभी शहरों में सबसे प्रसिद्ध शहर था। विजयनगर बच्चों जो साम्राज्य का सबसे जो प्रसिद्ध शहर था बच्चों, वह शहर का नाम था विजयनगर। जैसे कि हम लोग पढ़े थे बच्चों हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे मशहूर जो शहर था बच्चों मोहनजोदड़ो और हड़प्पा था। उसी तरीके से विजयनगर साम्राज्य का सबसे बच्चों प्रसिद्ध जो शहर था उसका नाम था बच्चों विजयनगर। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान से समझना, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में यानी लगभग 200 वर्षों के बाद विजयनगर को लूट लिया गया। विजयनगर को लूटने वाले को नाम आपको ध्यान से समझना, कौन कौन लूटे थे, किस तरह से लूटे थे, इसके बारे में बच्चों बता रहे हैं। बच्चों विजयनगर का जो लड़ाई हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, कब लड़ाई हुआ था बच्चों? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। उस लड़ाई का नाम आपको ध्यान रखना बच्चों तालीकोटा। क्या था? तालीकोटा, तालीकोटा या इस युद्ध का एक और नाम बच्चों राक्षसी तांगड़ी। क्या नाम बच्चों? राक्षसी तांगड़ी, तांगड़ी। एक तरफ आपको ध्यान रखना बच्चों जब युद्ध हुआ था एक तरफ क्या था बच्चों? विजयनगर था। एक तरफ क्या था इस लड़ाई में बच्चों? एक तरफ आपको ध्यान रखना विजयनगर था, विजयनगर, और इसके अपोजिट में जो, जो था बच्चों तीन थे। कौन कौन से थे इसका नाम आपको ध्यान रखना, बीजापुर, बीजापुर, अहमदनगर, अहमदनगर और गोलकुंडा, गोलकुंडा।
इसी लड़ाई में बच्चों विजयनगर का क्या हो गया था, पतन हो गया था। तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में पूछेगा कौन सा लड़ाई हुआ था बच्चों, तालीकोटा। तालीकोटा का एक और नाम आपको ध्यान रखना, राक्षसी तांगड़ी। इस लड़ाई में बच्चों एक तरफ था विजयनगर और दूसरे अपोजिट जो था कौन कौन था बच्चों, तीन थे। पहला था बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा। इसी युद्ध में बच्चों विजयनगर का क्या हो गया, पतन हो गया। तो पेपर में अगर पूछता कि विजयनगर का पतन कब हुआ तो आपको ध्यान रखना बच्चों पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सी लड़ाई हुआ था बच्चों, तो उस लड़ाई का दो नाम है, तालीकोटा या राक्षसी तांगड़ी। इस लड़ाई में बच्चों एक तरफ विजयनगर था, विजयनगर के अपोजिट में कौन कौन था बच्चों, तो बीजापुर था, अहमदनगर और गोलकुंडा था। इसीलिए बच्चों वहां पे पॉइंट लिखना चाह रहा है कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में यानी लगभग दो सौ वर्षों के बाद विजयनगर को लूट लिया। विजयनगर को किसने लूटा था बच्चों, तीन साम्राज्य मिलकर लूटा था। एक का नाम आपको ध्यान रखना बीजापुर, गोलकुंडा और अहमदनगर। विजयनगर साम्राज्य को क्या कर दिया बच्चों, नष्ट कर दिया। किसने नष्ट किया, तीन साम्राज्य मिलकर नष्ट किया था। पहला बच्चों बीजापुर, दूसरा नाम आपको ध्यान रखना गोलकुंडा, तीसरा नाम ध्यान रखना बच्चों अहमदनगर। तो वही बात यहाँ लिखना, विजयनगर क्या हो गया बच्चों, नष्ट हो गया। किस युद्ध में नष्ट हुआ, तालीकोटा या राक्षसी तांगड़ी के युद्ध में बच्चों विजयनगर क्या हो गया, नष्ट हो गया। फिर भी कृष्णा और तुंगभद्रा जो दोआब क्षेत्र के लोगों की यादों में यह विजयनगर साम्राज्य जीवित रहा। इसको हम्पी नाम से याद रखा गया। अभी के समय में बच्चों विजयनगर तो नहीं है, लेकिन इसी के नाम पे बच्चों हम्पी है। क्या अभी के समय में हम्पी से क्या बच्चों विजयनगर साम्राज्य क्या है, जीवित है। इसीलिए यहाँ बोलना चाह रहा है फिर भी बच्चों जो कृष्णा जो तुंगभद्रा जो दोआब क्षेत्र है जिसको बोला गया बच्चों रायचूर दोआब के क्षेत्र को लोगों की यादों में, वहाँ के लोगों के यादों में विजयनगर साम्राज्य तो बच्चों जीवित रहा, लेकिन अभी विजयनगर साम्राज्य के नाम से नहीं है बच्चों, इसको क्या रखा गया, हम्पी नाम से याद रखा गया। क्वेश्चन को बच्चों नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएंगे। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। अगर बच्चों चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आओ तो वीडियो को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले। आप लोगों का कमेंट ही बच्चों हम लोग को मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। Thank you.